नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Jio Meet Mobile Application को किस प्रकार से यूज़ करें और किस प्रकार से आप अकाउंट सेटअप कर सकते हैं, इसके अंदर Signup कैसे करें, साइन इन कैसे करें, Join Meeting कैसे करें और Create Meeting कैसे करें और आप अपनी जो मीटिंग है उसमें प्रेजेंटेशन किस प्रकार से दे सकते हैं। तो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ डिस्कस करेंगे। और जो नए मेंबर्स हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं, कृपया करके इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको latest information time to time मिलती रहे। दोस्तों तो सबसे पहले तो आपको अपने Jio Meet Mobile Application के प्ले स्टोर में जाना है। गूगल प्ले स्टोर में जाकर के आपको टाइप करना है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हो, और Jio Meet Mobile Application आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। और इसके बारे में आप देख सकते हैं कि डाउनलोड कितने ज़्यादा हो चुके हैं, नाइन के रिव्यू है और सेवनटीन एम बी की ये Mobile एप्लीकेशन है जो कि काफ़ी स्मॉल साइज़ की है और पाँच लाख से ऊपर इसमें डाउनलोड हो चुके हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हम डिस्कस करेंगे। तो Jio Meet की जो Mobile एप्लीकेशन है आपको अपने Mobile के अंदर डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के पश्चात आपको यहाँ पे किस प्रकार से अकाउंट सेटअप करना है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। चलो देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट। तो दोस्तों जैसे Jio Meet Mobile Application आपने अपने Mobile में डाउनलोड कर लिया है, डाउनलोड करने के पश्चात इस प्रकार से स्क्रीन पे आएगा। तो इंस्टॉलेशन आपको कंप्लीट करना है। इंस्टॉलेशन कंप्लीट करने के लिए आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो ये Jio Meet Mobile Application आपके Mobile के अंदर ओपन हो जाएगी, ठीक है। इस प्रकार से ओपन पे क्लिक करना है आपको और ये Mobile एप्लीकेशन जैसे आपके Mobile में ओपन हो जाएगी तो इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आएगी, ठीक है। इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आएगी। अगर आपके पास Jio Meet Mobile Application की कोई भी मीटिंग चल रही है, स्टूडेंट्स की मीटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग की मीटिंग, तो आपके पास लिंक आया होगा। अगर आपके पास लिंक आया है तो यहाँ पे Join Meeting में क्लिक कीजिए आप। जैसे आप Join Meeting में क्लिक करोगे तो यहाँ पे मीटिंग आईडी आपको डालना है और उसके बाद आपको पासवर्ड डालना है यहाँ पे, और सेम आप मीटिंग यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। जिस तरीके से आप दूसरी एप्लीकेशंस यूज़ करते हो सेम वे में यहाँ पे बिल्कुल सेम चीज़ है, कोई अलग चीज़ नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अगर आपने इस एप्लीकेशन के ऊपर मीटिंग ज्वाइन करनी है तो इस तरीके से आप इस मीटिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। मीटिंग आईडी पासवर्ड आप डालिए और आप तुरंत उस मीटिंग में ज्वाइन हो जाओगे। अगर आप इसके अंदर आप मीटिंग क्रिएट करना चाहते हैं, आप मीटिंग देना चाहते हैं किसी को, तो यहाँ पे यूज़र आईडी बनानी पड़ेगी दोस्तों। तो सबसे पहले आपको Signup पे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो Signup पे जाएंगे तो हम यहाँ पे आपको अपना डिटेल्स यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, नाम, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, और फिर लास्ट में ये I agree to terms and condition के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपकी ईमेल आईडी के अंदर एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा।
तो आपको वहाँ पे ईमेल वेरीफाई करवानी है। जैसे ही आप ईमेल वेरीफाई करवाएंगे आपको अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना है और रिकन्फर्म पासवर्ड करना है। उस प्रकार से आपको पासवर्ड सेट करना है। फिर आपको साइन इन पे क्लिक करके आपको साइन इन करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से करते। तो सबसे पहले मैं इसमें Signup करूंगा। ओके, देखिए आप नेक्स्ट। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी, जैसे ही आपको ईमेल आईडी मिलेगी उसके अंदर एक लिंक होगा और उसके अंदर आपको कंफर्म करना है अपना अकाउंट। जैसे आप अपना अकाउंट कंफर्म करेंगे उसके बाद आपको अपना यूज़र आईडी पासवर्ड रजिस्ट्रेशन करना है इसके अंदर। और जैसे आपने यूज़र आईडी और पासवर्ड रजिस्ट्रेशन कर लिया है आपको लॉगिन करना है यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे ही आपका ईमेल आईडी मिलेगी उसके अंदर एक वेरीफाई लिख करके आएगा, तो वेरीफाई क्लिक करते ही एक नई विंडो ओपन होगी। वहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और आपको पासवर्ड डालना है, दो बार कंफर्म पासवर्ड करना है। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और उस यूज़र आईडी पासवर्ड से आपको करना है लॉगिन, ठीक है। तो जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो इस प्रकार की विंडो आपके पास आएगी सामने, ठीक है। और इसमें जो भी एक्सेस मांगे वो अलाउ करना है आपको, कॉन्टैक्ट्स वगैरह अलाउ करना है, ठीक है। तो इसमें नीचे आप देख रहे हैं meet and chat, meeting, contact, settings. तो अलग अलग ऑप्शन पे हम बारी बारी से जाएंगे। तो सबसे पहले मैं मीट एंड चैट पे क्लिक करूंगा लेफ्ट साइड पे। जैसे meet and chat left side corner पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, इस प्रकार की विंडो आपके सामने ओपन होगी, ठीक है। इस विंडो के अंदर अगर आपको नई मीटिंग अरेंज करनी है तो रेड कलर का जो मार्क है इसके अंदर क्लिक करना है, आपको नई मीटिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। ज्वाइन मीटिंग करना है तो सेकंड जो ज्वाइन का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है। आपको मीटिंग की आईडी डालनी है और पासवर्ड डालना है, आप उस मीटिंग में ज्वाइन हो जाएंगे जो चल रही है। कोई मीटिंग शेड्यूल करनी है तो शेड्यूल पे क्लिक करना है, डेट एंड टाइम जो भी चीज़ें यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद आप यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं। शेयर स्क्रीन करनी है तो आपको शेयर स्क्रीन के ऊपर क्लिक करना है, आप अपनी पीपीटी वगैरह शेयर कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको नई मीटिंग स्टार्ट करनी है और उस मीटिंग का लिंक है वो क्रिएट करना है। तो सबसे पहले रेड साइड का जो रेड कलर का जो दिख रहा है न्यू मीटिंग टॉप कॉर्नर में लेफ्ट साइड में, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे नई मीटिंग हम क्रिएट कर रहे हैं अपने मेंबर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, ओके, जो भी आपका प्रोफेशन है। वीडियो ऑन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वीडियो ऑन रहेगा, आपका फ्रंट एंड बैक कैमरे का ऑप्शन वो बाद में आप चूज कर सकते हैं। और पर्सनल मीटिंग आईडी यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो मैं वीडियो ऑफ कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। और पर्सनल मीटिंग आईडी यहाँ पे आपकी ये है, तो आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके पर्सनल मीटिंग आईडी रहेंगे। स्टार्ट ए मीटिंग, जैसे आप स्टार्ट ए मीटिंग के ऊपर क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपको अलाउ करना है। अलाउ इसलिए क्योंकि जो भी आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, पीपीटी वगैरह प्रेजेंट करोगे तो ये एक्सेस मांगेगा और आपका ऑडियो रिकॉर्ड का भी एक्सेस मांगेगा, तो इसको अलाउ करना है आपको। उसके बाद यहाँ पे इस प्रकार से आपकी जो फ़ोटो है, प्रोफाइल फ़ोटो, वो यहाँ पे सेंटर में आ जाएगी अगर आपने फ़ोटो यहाँ पे अपलोड किया है तो, ओके। लेफ़्ट साइड पे जो बटन देख रहे हैं ऊपर आप, इसमें आपका ऑडियो है उसको आप म्यूट कर सकते हो सेम वे में। ओके, और अभी ये मीटिंग कनेक्टिंग में हो रहा है और इसके अंदर अगर आप कैमरा ऑन करना चाहते हैं तो ऑन कर सकते हैं आप। ओके, और ये ईयरफोन का है, ईयरफोन आप headset, speaker, audio off and on कर सकते हैं, नीचे आप स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं। ठीक है, और इस स्क्रीन पे दोबारा क्लिक करोगे तो ऐसे हो जाएगा। ऑडियो पे लेफ्ट साइड टॉप कॉर्नर पे क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन आएगा, ऑडियो ऑन भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं। ठीक है, ऑडियो ऑन और ऑफ यहाँ पे ऊपर ऑडियो पे क्लिक करना है, नीचे आपको सेलेक्ट करना है। स्पीकर के ऊपर सेलेक्ट करोगे तो स्पीकर आपका स्टार्ट हो जाएगा, हेडसेट स्टार्ट हो जाएगा। ऑडियो ऑफ कर रखा है अभी मैंने, अभी दोबारा से ऑडियो ऑन करूँगा तो यहाँ पे ऑडियो ऑन करूँगा तभी मेरी आवाज़ अपनी मीटिंग तक पहुँच पाएगी, जैसे मैं ऑडियो ऑन करूँगा यहाँ पे। ओके, तो इस प्रकार से सेटिंग करनी है। नीचे म्यूट, आप अपनी आवाज़ को म्यूट करना चाहते हैं तो लेफ्ट साइड में म्यूट कर सकते हैं, आपकी आवाज़ जाएगी नहीं। जब आपको बोलना हो तो यहाँ पे आपकी आवाज़ वहाँ पे जाएगी। ओके, स्टार्ट वीडियो, वीडियो अगर स्टार्ट करना है तो आप यहाँ पे वीडियो स्टार्ट कर सकते हैं। आपका जैसे स्टार्ट वीडियो रेड साइड में जो दिख रहा है बॉटम के अंदर, तो इसको के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम तो आपका जो वीडियो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका होगा। ओके, अब इसको मैं ऑफ कर रहा हूँ। ठीक है, इस प्रकार से तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। शेयर, शेयर पे जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी स्क्रीन है वो आप शेयर कर सकते हैं अपने मेंबर्स के साथ, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन Mobile में जो भी है। पार्टिसिपेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप पार्टिसिपेंट्स की लिस्ट देख सकते हैं टोटली। और इनवाइट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो लिंक है जूम इसका Jio Meet App का वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा और उसको आप कॉपी कर सकते हैं और कहीं भी सेंड कर सकते हैं। व्हाट्सअप में सेंड कर सकते हैं, मैसेज में सेंड कर सकते हैं, मैसेंजर के अंदर, जीमेल के अंदर, और कोई भी सोशल मीडिया पे आप शेयर कर सकते हैं इसका लिंक को। और कॉपी यूआरएल पे क्लिक कर सकते हैं और उसको पोस्ट कर सकते हैं आप अपने ग्रुप्स वगैरह में कहीं भी। ठीक है, इस प्रकार से इनवाइट पे क्लिक करना है और उस लिंक को नीचे जा करके कॉपी कर लो यूआरएल को, राइट। अब म्यूट ऑल, तो जैसे ही आपकी मीटिंग स्टार्ट होती है तो म्यूट ऑल पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे म्यूट ऑल कर सकते हो। यहाँ पे बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे जस्ट लाइक जैसे आप जूम में मीटिंग करते थे सेम यहाँ पे फीचर्स इस एप्लीकेशन में जो कि बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया है। ओके, तो यहाँ पे अलाउ पार्टिसिपेंट्स टू म्यूट पे क्लिक करके यहाँ पे आप ओके कर सकते हो। तो एडवांस में सभी का माइक आपने यहाँ पे म्यूट कर दिया। अनम्यूट ऑल कर सकते हो, अगर आपकी मीटिंग छोटी है तो सबको आप अलाउ कर सकते हो। अब इसको क्लोज कीजिए। नेक्स्ट मोर के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से चैट है, चैट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप किसी को भी अपना मैसेज लिख करके सेंड कर सकते हो, हाय, ओके, जैसे आप पहले करते थे। नेक्स्ट ऑप्शन मोर में है मीटिंग सेटिंग्स। मीटिंग सेटिंग्स कर सकते हो। मीटिंग सेटिंग्स के अंदर आप जा करके यहाँ पे ये ऑप्शंस हैं, show name when participant join, नीचे जितने भी आपके पार्टिसिपेंट्स हैं उनका नाम चाहिए आपको, जो भी पार्टिसिपेंट्स आएगा तो आप नाम देखोगे तभी आप उसको अलाउ करोगे। तो नीचे नीचे जो जनरल मीटिंग का है show name when participants join, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जितने भी पार्टिसिपेंट्स आपकी मीटिंग को ज्वाइन करेंगे उनका नाम आएगा स्क्रीन के ऊपर, अगर उन्होंने प्रोफाइल सेट किया होगा तो। ओके, मीटिंग टॉपिक यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं आप, प्ले Sign for enter exit, mute on entry. जैसे लोग आपकी मीटिंग ज्वाइन करेंगे तो म्यूट ऑन एंट्री भी क्लिक कर सकते हो ताकि आपको डिस्टर्ब ना हो। ओके, और डन के ऊपर क्लिक किया हमने, दो सेटिंग चेंज की है, म्यूट ऑन एंट्री और show name when participants join. अब डन के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये सेटिंग सेव हो गई हमारी, राइट। अब मीटिंग की आईडी और पासवर्ड आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, ये आईडी नंबर है और ये नीचे पासवर्ड है। ये आपको शेयर करना है सभी के साथ जिनको आप अपनी मीटिंग में अलाउ करोगे। और सेटिंग्स के ऊपर जा कर के आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो सेट कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम ये एंड कर रहे हैं, जैसे मैं एंड के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये मीटिंग एंड हो जाएगी, leave meeting. Okay, end meeting for everyone. तो एंड मीटिंग फॉर एवरीवन पे यहाँ पे हमने क्लिक किया और मीटिंग हमारी ख़त्म हो चुकी है। सेम हम यहाँ पे आ चुके हैं होम पेज के अंदर। ओके, और यहाँ पे आपको अपना प्रोफाइल सेट करना है तो सेम वे में आप अपनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, आप अपना प्रोफाइल सेट कर सकते हैं। कोई डाउट है आपको इस ऑप्शन में तो आप डिस्कस कर सकते हैं। आपको अपना प्रोफाइल सेट करना है यहाँ पे तो सेटिंग के ऊपर जाइए और जैसे आप सेटिंग में जाएंगे वहाँ पे आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं और आप अपनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं ताकि आप जो भी मीटिंग अटेंड करोगे आपकी आईडी रहेगी उसके ऊपर और जिसके साथ मीटिंग करोगे वो आपकी फ़ोटो देख करके, नाम देख करके आपको एंट्री देगा मीटिंग के अंदर। ओके, और मीटिंग का टाइम शेड्यूल यहाँ पे चेंज कर सकते हो आप, ठीक है। Start, send invitation, edit, edit के ऑप्शन पे जा करके टाइम शेड्यूल सारा कुछ यहाँ पे आप कर सकते हो। जैसे एडिट पे जाएंगे हम यहाँ पे तो आप शेड्यूल कर सकते हो, पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। सेम वे में जैसे आप जूम पे करते थे, सारी चीज़ें इसमें है बिल्कुल, और बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन डिज़ाइन की गई है। सेंड इनविटेशन पे क्लिक करोगे तो आप मीटिंग का जो इनविटेशन है वो सेंड कर सकते हो, कॉपी यूआरएल करके, या डायरेक्ट व्हाट्सअप पे जाओगे तो व्हाट्सअप में वो चला जाएगा। सेम वे में किसी प्लेटफॉर्म पे मेल कर सकते हो आप। ओके, मीट एंड चैट, तो इस प्रकार से कॉन्टैक्ट रिक्वेस्ट, जितने भी आपके कॉन्टैक्ट हैं उन पे भी आप मैसेज डाल सकते हो अपने मीटिंग का लिंक। तो ये सारी चीज़ें जिस प्रकार से मैंने दोस्तों आपको बताई, सेम जूम में आप जैसे मीटिंग अटेंड करते थे वैसे ही Jiomeet की जो एप्लीकेशन है, जो कि इंडियन बेस्ड एप्लीकेशन है, आप इसको यूज़ कीजिए और बहुत अच्छे फीचर्स हैं। सेम जूम में जो फीचर्स हैं उससे भी अच्छे फीचर्स इसके अंदर हैं। तो रिक्वेस्ट है सभी से, आप Jio Meet mobile application आप अपने Mobile के अंदर डाउनलोड कीजिए और इसको आप मीटिंग अटेंड करने के लिए यूज़ कीजिए। स्टूडेंट्स इसको अपने टीचर्स के साथ जो भी स्टडी होती है उसमें यूज़ कर सकते हैं, और जितने भी बिजनेसमैन हैं, नेटवर्कर हैं, एमएलएम इंडस्ट्री है, कोई भी ऑनलाइन मीटिंग्स अरेंज करने के लिए इस Mobile App को यूज़ कर सकते हैं। और किस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं, मीटिंग का लिंक कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें हमने आज अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको बताई गई हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको latest technical information time to time हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों मिलती रहेगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।